जे डियू नेता केसी त्यागी हमारे साथ है पार्लिमेंट का सेशन 14 सितंबर से शुरू होने वाला है लेकिन इस बार जीरो आवर नहीं होंगे इसको लेकर के विपक्ष के चुरू हैं वो कह रहे हैं कि ये गलत है और सरकार तमाम उद्दों से ध्यान बाटना चाहती है विपक्ष का आरोप है कि ये डेमोक्राटिक वाल्यूज के खिलाफ है कि जीरो आवर ना हो और ना हो पार्लिमेंट में तो सदन की कारवाही कैसे ऐसे में हो पाएगी जब विपक्ष उससे संतुष्ट नहीं दिख रहा है डबलू एच्चो के हैंड में आज भी वर्म किया है कि अगर भारत ने मानताओं को स्विवकार नहीं किया सोशल डिस्टेंस नहीं रखा और दूसरी चीज़ों का पालम नहीं किया तो चार लाट से जादे मौते अकेले भारत में हो सकते हैं यह संक्रमन काल का बहुत मानो जाती के इतियास का सबसे कठिंद हो रहे हैं ऐसी परिस्टियां मानो जाती के इतियास में कभी नहीं हो उसी में पार्लेमेंट भी हो रही है उसी में चुनाओं भी हो रहे हैं और उसी में अनकाम भी हो रहे हैं लेकिन परिस्टियां ऐसा मान और जो सामान प्रक्रिया है वो इस समय संभव नहीं है जो सरकारी कामकाज है उन्हें को पूरा करने के लिए सत्र बुलाए गया और विपक्ष की भी लगातार मांग थी कि हम कमुक चीज़ें डिस्कस करनी है वो जो भी डिस्कस करना चाहते है प्रजेन पॉलिटिकल सिच्व पर कोवीड पर बाड़ पर अलविशों पर उसके लिए लंबी वहस के लिए सरकार तेयार है लेकिन जो सोसल डिस्टेंसिंग के कंसेप्ट है जिन विसम परिस्टितियों में यह सदन हो रहा है हमारा आग्रह होगा विपक्ष के जिम्मेदार नेतां से कि उसको इसी तरह से होने के लिए लेकिन सर्व विपक्ष का कहना है कि जो आप सेशन करा रहे हैं तो आप विश्चन आवर भी रखिए आप उसमें जीरो आवर भी रखिए ताकि संसर असान से जिरो आवर सिर्फ इसी सत्र के लिए सस्पेंड किये गए हैं सदा के लिए कैंसल नहीं है वो इतन स्पून सवाल है वो नेता ना पूछ पाएं यह जो सदन के कामकाज की प्रिक्रिया से वाकित हैं वो जानते हैं कि इन सारे सवालों पर कुश्चन आवर जीरो आवर को सुस्पेंड करके भी बहस हो सकती है कॉल अटेंशन मोसन के जरिये हो सकती है शौर्ट डूरिशन के ज शौर्ट बहुत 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 बाच्चीत के लिए विजलक्षमी इंडिया टीवी दिली